तो क्वेश्चन क्या है? The total time taken by two train to cross each other in is twenty second. तो दोनों ट्रेनों को क्या है, जब क्रॉस करने में कितना समय लगता है? बीस सेकंड लगता है। The speed of both train is ten metre per second. तो दोनों की स्पीड कितनी है? दस मी, दस मीटर प्रति सेकंड की इनकी स्पीड है। What is the combined length of both train? तो कंबाइंड लेंथ बतानी है। देखिए इसमें क्या है, रिलेटिविटी का कॉन्सेप्ट लगता है, स्पीड रिलेटिविटी का। उसमें क्या होता है कि अगर डायरेक्शन सेम ट्रेन की क्या हो, सेम हो, तो स्पीड क्या होती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती है, ठीक है ना, डिफरेंस कर देते हैं उनका। अगर डायरेक्शन क्या हो, अपोजिट हो, ठीक है ना, तो स्पीड क्या होती है, ऐड हो जाती है, ठीक है ना, याद रखिएगा, ठीक है। इसमें क्या है, डायरेक्शन क्या है दोनों की, अपोजिट है, तो जो उनकी स्पीड होगी ना वो क्या होगी, ऐड हो जाएगी। तो स्पीड किस तरीके से ऐड होगी, टेन प्लस टेन, ठीक है ना, ये क्या होगी, स्पीड होगी। डिस्टेंस क्या होगी, कुछ नहीं होगी, उनकी लेंथ होगी। तो L one plus L two, ये क्या है, ट्रेन की लंबाई है, और समय कितना ले रही है, बीस सेकंड ले रही है, ठीक है ना। आई थिंक आपको इस वो फॉर्मूला तो जनरल पता होगा क्या होता है, स्पीड इक्वल टू क्या होता, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है ना। तो बस अब इसको सॉल्व कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो कितना हो जाएगा, equal to L one plus L two, ये दोनों की क्या है, कंबाइंड लेंथ है। तो बस इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर हंड्रेड मीटर क्या आ जाएगी, इसकी लेंथ आ जाएगी, किसकी, ट्रेन की आ जाएगी। ओके, तो अपना आंसर कितना है, फोर हंड्रेड मीटर है, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेते थे, ऑप्शन क्या है इसका, फोर्थ क्या होगा इसका आंसर होगा।